नमस्कार दोस्तों, आज की डेट में पैन कार्ड कितना इंपॉर्टेंट है I hope आप सभी को पता होगा। ऑनलाइन कुछ भी अकाउंट खोलने जाते हैं या फिर कोई भी वॉलेट एक्टिवेट करने जाते हैं, सभी जगह पर पैन नंबर की ज़रूरत होता है। और आज की डेट में आप घर बैठे ऑनलाइन पैन कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं और विद इन 24 आवर्स आपको ई पैन कार्ड मिल जाएगा या फिर आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। इसके ऊपर ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूं कैसे आप आधार कार्ड नंबर डाल के पैन कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं और फिजिकल पैन कार्ड के लिए कैसे अप्लाई करना है, इसके ऊपर ऑलरेडी पूरा प्रोसेस है। बाकी आज मैं दिखाने वाला हूं और एक नया प्रोसेस कैसे आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यहां पे और एक चीज़ बताना चाहूँगा, मैं वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में डायरेक्ट लिंक नहीं डाल सकता, कुछ प्रॉब्लम हुआ है मेरा वेबसाइट के ऊपर, इसलिए यहाँ पे स्क्रीन पर देख सकते हैं W B job update dot com, यहाँ पे आप सर्च कीजिए और सर्च करने के बाद इस वेबसाइट के ऊपर जाने के बाद पैन कार्ड का एक मेनू मिलेगा, पैन कार्ड सेक्शन में जाना है और यहाँ पे how to apply PAN card के ऊपर आप क्लिक करेंगे। इस पोस्ट के ऊपर क्लिक करने के बाद नीचे की तरफ आपको दिखेगा Apply Now का ऑप्शन, क्लिक here, वहाँ पे क्लिक करके आप डायरेक्टली लिंक में जा सकते हैं। सो दोस्तों इसलिए आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूं कि हमारे वेबसाइट को जरूर विजिट कीजिए और वहां पे जाके आप देखिए, मैं डायरेक्ट लिंक नहीं डाल सकता, वेबसाइट के ऊपर कुछ इनवैलिड ट्रैफिक का इशू आया है इसलिए मैं नहीं डाल सकता। सो प्लीज़ आप सर्च कीजिए, स्क्रीन पर देख सकते हैं clearly W B job update dot com. आप सर्च करेंगे गूगल क्रोम ब्राउजर ओपन करके आपके मोबाइल से फिर कंप्यूटर से कहीं से भी सर्च कर सकते हैं और पैन कार्ड में जाके आप जरूर कर लीजिए। बाकी इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए। तो चलिए देख लेते हैं किस तरीके से हम ऑनलाइन घर बैठे पैन कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं।
दोस्तों सबसे पहले इस वेबसाइट के ऊपर आना है जो कि हमारा ऑफिशियल वेबसाइट है। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ इस तरह इंटरफेस आएगा। ऑनलाइन पैन एप्लीकेशन आप देख सकते हैं, अप्लाई ऑनलाइन का ऑप्शन है। तो यहाँ पे एप्लीकेशन टाइप है, एप्लीकेशन टाइप में आपको सिलेक्ट करना है न्यू पैन इंडियन सिटीजन। अगर आप फॉरेन सिटीजन है तो यहाँ पे सेकंड वाला ऑप्शन आप सिलेक्ट करेंगे और जो थर्ड वाला ऑप्शन है करेक्शन करने के लिए या फिर रीप्रिंट करने के लिए। तो यहाँ पे हमारे केस में फ्रेश अप्लाई करने वाले हैं इसलिए हम सिलेक्ट करेंगे न्यू पैन इंडियन सिटीजन। इसके बाद कैटेगरी, कैटेगरी में individual, trust, body of individuals, firm. अगर किसी कंपनी के नाम से बनाना है तो यहाँ पे आप फर्म के ऊपर क्लिक करके सिलेक्ट कर सकते हैं, फिर बॉडी ऑफ इंडिविजुअल आप सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम एक इंडिविजुअल पर्सन के नाम से बनाने वाले हैं इसलिए हम सिलेक्ट करेंगे इंडिविजुअल, तो आपके अकॉर्डिंग आप सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद है एप्लीकेंट इंफॉर्मेशन, यहाँ पे टाइटल में श्री, श्रीमती, कुमारी। श्री मेल पर्सन के लिए है, श्रीमती फीमेल पर्सन जो मैरिड है और फीमेल पर्सन अनमैरिड के लिए है कुमारी। तो यहाँ पे आपके अकॉर्डिंग आप सिलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे मैं श्री करता हूँ। इसके बाद है लास्ट नेम और सर नेम, तो यहाँ पे आपका लास्ट नेम डालना है, उसके बाद आपका फर्स्ट नेम और यहाँ पे आपका मिडिल नेम। अगर आपके केस में सिंगल नेम है तो लास्ट नेम की जगह आपका सिंगल नेम होगा। इसके बाद आपका डेट ऑफ बर्थ डालना है जो भी आधार कार्ड पर है।
उसके बाद ईमेल आईडी डालना है, वैलिड ईमेल आईडी और वैलिड मोबाइल नंबर, और यहाँ पे आपका टिक मार्क लगाना है, नीचे की तरफ कैप्चा फिल करना है और करना है सबमिट। और सबमिट करने के बाद यहाँ पे एक टोकन नंबर जनरेट हो जाएगा। इस टोकन नंबर को आप कॉपी करके रखिए या फिर कहीं पे भी नोट डाउन कर लीजिए, क्योंकि अगर pan एप्लीकेशन एरर हो जाता है फिर फेल हो जाता है तो इस टोकन नंबर की मदद से हम बैलेंस को रिफंड ले सकते हैं। तो यहाँ पे सिंपली मैं ले लेता हूँ एक स्क्रीनशॉट, और स्क्रीनशॉट लेने के बाद सिंपली करता हूँ continue with PAN application form. और continue with PAN application form करने के बाद कुछ इस तरह इंटरफेस आएगा। यहाँ पे टोटल पाँच स्टेप है, guidelines, personal details, contact and other details, AO code, document details. जो पहला स्टेप है आप देख सकते हैं, how do you want to submit your PAN application documents, submit digitally through e K Y C and e sign paperless, submit scanned image through e sign और फॉरवर्ड एप्लीकेशन डॉक्यूमेंट फिजिकली। अगर आप चाहते हैं फिजिकली डॉक्यूमेंट को भेजने के लिए pan ऑफिस में तो यहाँ पे थर्ड वाला ऑप्शन आप सिलेक्ट करेंगे। अगर आप चाहते हैं अपलोड करने के लिए स्कैन करके तो सेकंड वाला आप सिलेक्ट करेंगे। अगर आप चाहते हैं आधार कार्ड के through e K Y C and e sign यहाँ पे ऑथेंटिकेट करके करने के लिए तो फर्स्ट वाला ऑप्शन आप सिलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे मैं फर्स्ट वाला ऑप्शन सिलेक्ट करता हूँ। इसके बाद नीचे की तरफ जाना है, whether PAN card is required, physical PAN card is required. यहाँ पे यस, फिजिकल pan कार्ड हमें चाहिए जो कि with in ten to fifteen days हमारे घर पर पहुँच जाएगा बाई पोस्ट। और यहाँ पे अगर आपको नहीं चाहिए, सिर्फ ई pan कार्ड चाहिए तो यहाँ पे नो करेंगे। तो मुझे चाहिए, यस करता हूँ। और फीस एप्लीकेबल आप देख सकते हैं वन जीरो सेवन रुपीज़ टोटल लगेगा फिजिकल मोड में यहाँ पे, अ, मतलब फिजिकल pan कार्ड के लिए। और यहाँ पे नीचे की तरफ जाएंगे, एंटर आधार नंबर, आधार का जो लास्ट फोर डिजिट नंबर है आपको डालना है। तो चलिए मैं एंटर लास्ट फोर डिजिट में डाल देता हूँ आधार का नाइन एट नाइन सिक्स। इसके बाद नीचे की तरफ है I hereby agree that my photograph as available in Aadhaar shall be printed on the PAN card. यहाँ पे करेंगे यस, आधार कार्ड में जो भी फोटो है pan कार्ड में प्रिंट हो जाएगा, यहाँ पे यस कर दिया। इसके बाद नीचे की तरफ जाएंगे, full name of the applicant, यहाँ पे सारा कुछ डिटेल्स आ जाएगा, कुछ भी चेंजेस करने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पे सिंपली आपको जेंडर सिलेक्ट करना है, तो जेंडर मैं सिलेक्ट किया। इसके बाद नीचे की तरफ जाएंगे, have you ever been known by any other name, अगर आपको दूसरे किसी नाम से जाना जाता है तो यहाँ पे येस करेंगे, अगर दूसरे किसी नाम से जाना नहीं जाता है तो नो रहेगा। इसके बाद नीचे की तरफ जाएंगे, नीचे की तरफ जाने के बाद आप देख सकते हैं डिटेल्स ऑफ पेरेंट्स, यहाँ पे आपका फादर नेम डालना है, फादर का last name, first name, middle name, mother name यहाँ पे ऑप्शनल है, आप डाल सकते हैं, फिर ब्लैंक छोड़ सकते हैं। तो यहाँ पे सर नेम की जगह बता दूं, अगर सिंगल नेम है तो यहाँ पे लास्ट नेम और सर नेम की जगह सिंगल नेम होगा। तो यहाँ पे कोई टेंशन की बात नहीं। काफ़ी सारे मेरे पास कमेंट्स आता है कि भाई मेरा सिंगल नेम है मैं क्या करूँ, तो अगर आपके केस में सिंगल नेम है तो लास्ट नेम की जगह आपका सिंगल नेम होगा। तो चलिए मैं यहाँ पे सारा कुछ डिटेल्स डाल देता हूँ। सो यहाँ पे फादर नेम डालने के बाद नीचे की तरफ है parents name to be printed on the PAN card. यहाँ पे pan कार्ड पर आपका फादर्स नेम प्रिंट होगा या फिर मदर्स नेम, आप जो भी चाहते हैं यहाँ पे सिलेक्ट करना है। तो मेरे केस में यहाँ पे मैं फादर नेम सिलेक्ट किया और करता हूँ नेक्स्ट। नेक्स्ट करने के बाद जो सेकंड स्टेप है personal details, source of income क्या है, salary, income from house property, income from business, income from other source, यहाँ पे नो इनकम मैं कर देता हूँ, ठीक है। तो आपके अकॉर्डिंग आप सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद नीचे की तरफ जाना है, यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है। यहाँ पे है telephone number and email ID, यहाँ पे आईएसडी कोड सिलेक्ट करना है, सर्च करता हूँ इंडिया।
91 हमारा कोड है। इसके बाद मोबाइल नंबर आपको दिखेगा, नीचे की तरफ ईमेल आईडी दिखेगा और सिंपली आपको करना है नेक्स्ट। नेक्स्ट करने के बाद जो अगला स्टेप आता है एओ कोड। तो यहाँ पे एओ कोड फिल करने से पहले बता दूं, यहाँ पे आप सेव ड्राफ्ट करेंगे। जैसे एक स्टेप को कंप्लीट कर लेंगे, यहाँ पे अगर सेव ड्राफ्ट करेंगे तो आपका जो डेटा है लॉस नहीं होगा। तो यहाँ पे बीच बीच में आप सेव ड्राफ्ट जरूर करिए। तो यहाँ पे एओ कोड सिलेक्ट करने के लिए सिंपली हम सिलेक्ट करेंगे नीचे की तरफ इंडियन सिटीजन। इसके बाद आपका जो भी स्टेट है आप सिलेक्ट करेंगे। तो मेरा जो स्टेट है मैं सिलेक्ट करता हूँ। इसके बाद सिटी आपका सिलेक्ट करना है, आपका जो भी सिटी है आप सिलेक्ट करेंगे। सिटी सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे मेन जो इंपॉर्टेंट चीज़ है चूज़ एओ कोड। तो यहाँ पे कैसे सिलेक्ट करना है बता देता हूँ। यहाँ पे आपका जो भी नियर बाई आपका म्यूनिसिपैलिटी है या फिर आपका सब डिवीज़न है उसी के अकॉर्डिंग आपको सिलेक्ट करना है। फिर कोई पुलिस स्टेशन है बड़ा तो यहाँ पे आप सिलेक्ट करेंगे, तो आपके अकॉर्डिंग आप सिलेक्ट करेंगे। तो मेरे केस में जो भी है मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे नीचे की तरफ आपको सिलेक्ट करना है और ऊपर की तरफ आप देख सकते हैं ऑटोमेटिकली आ चुका है, कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पे एओ कोड वगैरह सब कुछ आने के बाद सिंपली करना है नेक्स्ट। नेक्स्ट करने के बाद जो फाइनल स्टेप है डॉक्यूमेंट डिटेल्स। डॉक्यूमेंट डिटेल्स में नीचे की तरफ जाएंगे और डिक्लेरेशन में आप देख सकते हैं आई हुई यहाँ पे नाम रहेगा। यहाँ पे सिंपली आपको करना है हिम सेल्फ और हर सेल्फ। करने के बाद प्लेस आपका डालना है। तो यहाँ पे भी काफ़ी सारे मेरे पास कमेंट्स आता है कि भाई प्लेस में क्या डालें। प्लेस में आप जहाँ से अप्लाई कर रहे हो उसी का एड्रेस डाल दो। एड्रेस पूरा एड्रेस नहीं, कोई भी सिटी या फिर विलेज होगा वही डाल दो आप, कोई दिक्कत नहीं। तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ मेरा जो भी यहाँ पे सिटी या फिर विलेज नेम है, प्लेस जहाँ से मैं अप्लाई कर रहा हूँ। तो यहाँ पे प्लेस और यहाँ पे डेट दिखेगा। तो यहाँ पे डालने के बाद फाइनली आपको करना है सबमिट। और सबमिट करने के बाद कुछ टाइम लग सकता है, वेट करेंगे। और आप देख सकते हैं your application is submitted, please confirm details. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पर्सनल डिटेल्स में आधार का जो फर्स्ट एट डिजिट है यहाँ पे आपको डालना है। तो आधार का फर्स्ट एट डिजिट मैं डाल देता हूँ और डालने के बाद आपको नीचे की तरफ जाना है। नीचे की तरफ आपको पूरा जो फॉर्म है सही से चेक करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं full name of the applicant, यहाँ पे नीचे की तरफ जाएंगे। सो यहाँ पे नीचे की तरफ फाइनली करता हूँ प्रोसीड। अगर आपको लगता है कुछ भी करेक्शन करना है तो यहाँ पे एडिट के ऊपर क्लिक करके एडिट कर सकते हैं। तो चलिए मैं सब कुछ देख लिया, ठीक है, तो करता हूँ प्रोसीड। प्रोसीड करने के बाद जो अगला स्टेप आता है मोड ऑफ पेमेंट, पेमेंट करने का ऑप्शन आ जाता है। तो यहाँ पे मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ ऑनलाइन पेमेंट थ्रू पेटीएम। तो यहाँ पे पेटीएम के थ्रू कर सकते हैं, फिर ऑनलाइन पेमेंट थ्रू बिल डेस्क भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे बिल डेस्क ही कर लेता हूँ, मेरे पास फ़ोन पे गूगल पे है। और बिल डेस्क में सिलेक्ट करने के बाद नीचे की तरफ जाता हूँ, I agree to the terms and service, यहाँ पे टर्म्स एंड सर्विस है, पूरा आप रीड कर सकते हैं। और करना है प्रोसीड टू पेमेंट। और प्रोसीड टू पेमेंट करने के बाद आप देख सकते हैं कंफर्म पेमेंट, यहाँ पे जो फी इंक्लूडिंग जीएसटी है one zero six point nine zero पैसा, मतलब टोटल एक सौ सात रुपये आपको अप्रॉक्सीमेटली पेमेंट करना होगा। नीचे की तरफ ट्रांजैक्शन आईडी है, इसको भी आप एक स्क्रीनशॉट रख सकते हैं। तो मैं चलिए स्क्रीनशॉट ले लिया और स्क्रीनशॉट लेने के बाद सिंपली करता हूँ पे कंफर्म। और पे कंफर्म करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं पेमेंट गेटवे में रिडायरेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे debit card, credit card, internet banking, QR, यहाँ पे वॉलेट कैश सब कुछ है। तो आपके अकॉर्डिंग आपके पास जो भी पेमेंट मेथड अवेलेबल है यहाँ पे सिलेक्ट करके आप कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे फ़ोन पे से कर देता हूँ, सिलेक्ट करता हूँ क्यूआर।
और यहाँ पे भीम यूपीआई सिलेक्ट करके करता हूँ मेक पेमेंट। ओके, और मेक पेमेंट करने के बाद यहाँ पे मैं स्कैन कर देता हूँ। तो चलिए यहाँ पे मैं स्कैन कर देता हूँ, स्कैनर का ऑप्शन आ चुका है। ओके, यहाँ पे क्लिक करेंगे, स्कैन एंड कन्फर्म, यहाँ पे स्कैन कर दिया और करता हूँ मोबाइल से प्रोसीड टू पेमेंट। और यहाँ पे ऑटोमेटिकली पेज रिफ्रेश हो जाएगा, कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे मैं पेमेंट कर दिया, तो देखिए यहाँ पे ऑटोमेटिकली पेज रिफ्रेश हो जाएगा, कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। अब इसको कोई भी छेड़खानी मत कीजिए, ऑटोमेटिकली रिफ्रेश होगा। तो थोड़ा टाइम लगता है, मैं पेमेंट कर दिया। आप देख सकते हैं waiting for the response from BillDesk, it may take up to one minute, kindly do not refresh your page और क्लोज द ब्राउजर. अब ब्राउजर को क्लोज मत कीजिए, रिफ्रेश मत कीजिए, ऑटोमेटिकली रिडायरेक्ट हो जाएगा। सो पेज रिडायरेक्ट होने के बाद कुछ इस तरह इंटरफेस आएगा, पेमेंट रिसीव्ड आपको दिखाई देगा, ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल। यहाँ पे नीचे की तरफ सिंपली करेंगे कंटिन्यू। कंटिन्यू करने के बाद आप देख सकते हैं authenticate Aadhaar to proceed further, most important part है। यहाँ पे सिंपली हम टिक मार्क लगाएंगे और करेंगे ऑथेंटिकेट। और ऑथेंटिकेट करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कंटिन्यू विथ ई के वाई सी, यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके आधार कार्ड पर जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उसी नंबर पर एक ओ टी पी आएगा। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं ओ टी पी वेरिफिकेशन में ओ टी पी का एक ऑप्शन आ चुका है। तो यहाँ पे ओ टी पी मुझे रिसीव हो चुका है, मैं डाल देता हूँ O T P eight six nine eight three seven and O T P डालने के बाद सिंपली करता हूँ सबमिट। अगर आपको ओ टी पी रिसीव नहीं होता है तो यहाँ पे रीजनरेट ओ टी पी आप कर सकते हैं। सो सबमिट करने के बाद जो अगला स्टेप आएगा आप देख सकते हैं, यहाँ पे करेंगे कंटिन्यू विथ ई साइन। और कंटिन्यू विथ ई साइन करने के बाद यहाँ पे टिक मार्क लगाएंगे, I hereby authorised N S D L e governance infrastructure limited. यहाँ पे आपका पूरा आधार नंबर डालना है। तो चलिए यहाँ पे मैं पूरा आधार नंबर डाल देता हूँ। और आधार नंबर डालने के बाद सिंपली करना है सेंड ओ टी पी। और सेंड ओ टी पी करने के बाद फिर से एक ओ टी पी रिसीव होगा आपके मोबाइल नंबर पर। तो वेट करेंगे यहाँ पे ओ टी पी आने तक और यहाँ पे ओ टी पी डाल के सिंपली करेंगे वेरीफाई ओ टी पी। सो यहाँ पे ओ टी पी डाल दिया, सिंपली करता हूँ वेरीफाई ओ टी पी। और वेरीफाई ओ टी पी करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो एप्लीकेशन है कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पे करता हूँ नेवर। और यहाँ पे आप देख सकते हैं एक्नॉलेजमेंट, यहाँ पे thank you for using online facility for PAN application. यहाँ पे पीडीएफ फॉर्मेट आ चुका है जो कि एक्नॉलेजमेंट कॉपी है। यहाँ पे डाउनलोड पीडीएफ क्लिक करके आप पीडीएफ फॉर्मेट का भी डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे जो एक्नॉलेजमेंट है और आपके पास मेल के द्वारा भी मिल जाएगा। सो यहाँ पे पीडीएफ फाइल को ओपन करके दिखा देता हूँ। इसका जो पासवर्ड है आपका डेट मंथ एंड ईयर, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है आप डाल देंगे, पूरा डेट ऑफ बर्थ आपको डालना है। तो यहाँ पे पूरा डेट ऑफ बर्थ मैं डाल दिया और डालने के बाद करता हूँ ओके। और ओके करने के बाद यहाँ पे जो एक्नॉलेजमेंट कॉपी है यहाँ पे ओपन हो जाएगा। फॉर सिक्योरिटी रीजन यहाँ पे ब्लर करके रखा। और इस एक्नॉलेजमेंट कॉपी को आप डाउनलोड करके रखिए, कोई किसी भी जगह भेजने की जरूरत नहीं है क्योंकि आपने आधार से ऑथेंटिकेट करके अप्लाई किया है, तो यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। और जो फिजिकल pan card है विद इन टेन टू फिफ्टीन डेज आपके आधार कार्ड एड्रेस पर मिल जाएगा। बाई पोस्ट कोई भी चार्जेस एक्स्ट्रा नहीं लगेगा। जो भी पेमेंट करना है आपने यहाँ पे पेमेंट कर दिया है। अगर आपको ईमेल पर ई pan card नहीं मिलता है तो आप pan card कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, इसके ऊपर ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूँ। इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा pan card संबंधित, वहाँ पर क्लिक करके आप जरूर देख सकते हैं।
दोस्तों आपको दिखा दिया किस तरीके से आप online pan card के लिए घर बैठे अप्लाई कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।